तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हो, भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया की तीन वनडे सीरीज का दूसरा मैच भी खत्म हो चुका है और भारत ने दूसरा मैच भी अपने नाम कर लिया है। मतलब कि भारत ने सीरीज को अपने नाम कर लिया है और भारत दो जीरो से आगे है। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिए, आपको इस वीडियो में इस मैच की पूरी हाईलाइट्स बताएंगे। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों पहले आपको बता दें कि भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया की तीन वनडे सीरीज का दूसरा मैच भी खेला जा चुका है, जो कि इंदौर में खेला गया है। तो दोस्तों आइए मैच शुरू करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान स्टीव स्मिथ ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। तो दोस्तों इसका मतलब कि भारत पहले बल्लेबाजी करेगा। तो दोस्तों भारत के लिए शुरुआत करने के लिए भारत के दो ओपनर्स जो है ऋतुराज गायकवाड़ और shubman gill मैदान पर आ चुके हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि पिछले मैच में भी इन दोनों ने ही ऋतुराज गायकवाड़ और shubman gill ने शुरुआत की थी और दोस्तों दोनों ने तूफानी बल्लेबाजी की थी। दोनों ने अपना अर्धशतक पूरा किया था। ऋतुराज ने पारी की पहली गेंद पर चौका लगाकर team india को शानदार शुरुआत दिलाई। दो ओवर के बाद भारत का स्कोर बिना किसी नुकसान के चौदह रन था। तो दोस्तों सोलह रन के स्कोर पर भारत को पहला झटका लगा। ऋतुराज गायकवाड़ बारह गेंद में आठ रन बनाकर पेविलियन लौट गए। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं पिछले मैच में ऋतुराज गायकवाड़ ने कमाल की बल्लेबाजी की थी, पर इस मैच में वो चूक गए और दोस्तों जोश हैजलवुड ने उन्हें विकेटकीपर एलेक्स कैरी के हाथों कैच करवाकर पेविलियन भेज दिया। अब गिल का साथ देने तीसरे स्थान पर आए shreyas iyer, जो कि पिछले मैच में भी तीसरे स्थान पर ही आए थे। पर आपको ये बता दें कि पिछले मैच में shreyas iyer कुछ खास नहीं कर पाए, पर देखते हैं इस मैच में क्या करते हैं वो। shubman gill और shreyas iyer के बीच अच्छी साझेदारी हो चुकी थी, दोनों अच्छी गति से रन बना रहे थे। shreyas iyer और shubman gill के बीच अर्धशतकीय साझेदारी हो चुकी थी, दोनों बल्लेबाज अच्छी लय में थे और तेजी से रन बना रहे थे। तो दोस्तों अब एक चौंकाने वाली खबर, बारिश के कारण खेल को रोकना पड़ा। भारत का स्कोर नौ पॉइंट पाँच ओवर में उन्यासी पे एक था। shubman gill और shreyas iyer क्रीज पर थे, दोनों अच्छी लय में थे और तेजी से रन बना रहे थे। तो दोस्तों अब इंदौर में बारिश रुक गई है और मैदान से कवर हटा दिया गया है, मैच फिर से शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आपको बता दें कि shreyas iyer ने पिछले मैच में सिर्फ आठ गेंदों में तीन रन ही बनाए थे, पर इस मैच में वो अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे। भारतीय टीम ने पावर प्ले में एक विकेट खोकर अस्सी रन बना दिए। shubman gill ने सैंतीस गेंद पर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। उनकी शानदार पारी के चलते भारत का स्कोर सौ के पार पहुंच गया। श्रेयस भी अर्धशतक के बहुत करीब थे और दोनों के बीच बेहतरीन साझेदारी हो चुकी थी। ये दोनों भारत को बड़े स्कोर तक ले जा रहे थे। पंद्रह ओवर के बाद भारत का स्कोर एक विकेट पर एक सौ सतारह रन था।
shreyas iyer ने पैंतालीस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। उन्होंने shubman gill के साथ दूसरी विकेट के लिए शतकीय साझेदारी भी की। फिलहाल shreyas iyer छिहत्तर गेंदों में अठासी रन के साथ खेल रहे थे और shubman gill क्या क्या कहना, वो तो उनसठ गेंदों में छियासी रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे थे। shreyas iyer तीसरे और shubman gill अपने छठे वनडे शतक के करीब थे। दोनों के बीच एक सौ पैंतीस गेंदों में एक सौ चौहत्तर रनों की साझेदारी हो चुकी थी। भारत को शुरुआत में एक झटका लगा था ऋतुराज गायकवाड़ के रूप में, वो आठ रन बनाकर ही पेविलियन लौट गए थे। ऐसा लग रहा था दोस्तों कि भारत के स्टार बैट्समैन shreyas iyer का फॉर्म लौट आया है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे वनडे में छियासी गेंदों में अपना शतक जड़ दिया। ये उनके वनडे करियर का तीसरा और ओवरऑल चौथा शतक था। वनडे के अलावा भी टेस्ट में उन्होंने एक शतक लगाया है। अब दोस्तों शतक लगाकर shreyas iyer ने अपनी जगह विश्व कप की टीम में पक्की कर ली है। तो दोस्तों अब भाई एक बहुत मजेदार चीज, तेईसवें ओवर में भारी ड्रामा देखने को मिला दोस्तों। दरअसल इस ओवर में शान एबांट गेंदबाजी कर रहे थे। ओवर की तीसरी गेंद पर एबांट ने श्रेयस का कैच अपनी ही गेंद पर लपक लिया। इसके बाद श्रेयस वापस पेविलियन लौटने लगे। हालांकि ऑन फील्ड अंपायर कैच को लेकर पूरी तरह से संतुष्ट नहीं थे और उन्होंने तीसरे अंपायर से राय पूछी। तीसरे अंपायर ने रिव्यू में देखा कि एबांट कैच लेते वक्त पूरी तरह कंट्रोल में नहीं थे और गेंद जमीन से भी छू चुका था। ऐसे में श्रेयस को जीवनदान मिल गया दोस्तों और वो वापस मैदान में आ गए। श्रेयस ने वापस लौटते ही एक शानदार चौका जड़ दिया। हालांकि दोस्तों shreyas iyer इस जीवनदान का ज्यादा फायदा नहीं उठा पाए और अगली ही गेंद पर बड़ी शॉट खेलने के चक्कर में अपना विकेट गंवा बैठे। इस बार दोस्तों एबांट की गेंद पर श्रेयस का कैच मैथ्यू शॉट ने लपक लिया। श्रेयस ने नब्बे गेंदों में ग्यारह चौके और तीन छक्के लगाकर एक सौ पांच रन बनाए थे। उन्होंने इस बार कमाल की बल्लेबाजी की थी। श्रेयस ने shubman gill के साथ दूसरी विकेट के लिए दो सौ रन की साझेदारी भी पूरी की। अब दोस्तों श्रेयस के बाद चौथे स्थान पर shubman gill का साथ निभाने कप्तान kl rahul आए। आपको ये बता दें कि पिछले मैच में भी चौथे स्थान पर kl rahul आए थे और दोस्तों उन्होंने अपनी पारी से भारत को मैच जिताया था। अब दोस्तों shreyas iyer के बाद इंदौर के स्टेडियम में shubman gill का जलवा देखने को मिला। उन्होंने बानवे गेंदों में अपने वनडे करियर का छठा और ओवरऑल नौवां शतक जड़ा। वनडे में छह शतक के अलावा वह टेस्ट में दो और टी ट्वेंटी में एक शतक लगा चुके थे। तैंतीसवें ओवर के बाद भारत का स्कोर दो विकेट पर दो सौ तीस रन था। इससे पहले shreyas iyer नब्बे गेंदों में एक सौ पांच रन बनाकर आउट हुए थे। इंदौर में यह shubman gill का दूसरा शतक था। shreyas iyer के बाद shubman gill भी शतक लगाने में कामयाब रहे। उन्होंने सत्तानवे गेंदों में एक सौ चार रन की पारी खेली। फिलहाल कप्तान kl rahul का साथ देने ईशान किशन क्रीज पर आए। उनतीस ओवर के बाद भारत ने तीन विकेट गंवाकर दो सौ नवासी रन बना लिए। फिलहाल ईशान किशन चौदह गेंदों में तेईस रन के साथ और kl rahul बाईस गेंदों में अड़तीस रन के साथ खेल रहे थे।
तीन सौ दो के स्कोर पर भारत को चौथा झटका भी लग गया। ईशान किशन को एडम जैम्पा ने एलेक्स कैरी के हाथों कैच करवाकर पवेलियन भेज दिया। वह अठारह गेंदों में दो चौके और दो छक्के के मदद से इकतीस रन बना सके। फिलहाल कप्तान kl rahul अट्ठाईस गेंदों में पैंतालीस रन के साथ थे और अब उनका साथ देने Surya Kumar Yadav आए। कप्तान kl rahul ने पैंतीस गेंदों में वनडे करियर का पंद्रहवां अर्धशतक लगाया। उन्होंने अब तक शानदार बल्लेबाजी की। वहीं दोस्तों इंदौर में Surya Kumar Yadav का तूफान देखने को मिला। उन्होंने चौवालीसवें ओवर में कैमरन ग्रीन की गेंदबाजी पर लगातार चार छक्के जड़ दिए। उन्होंने शुरुआती चार गेंदों पर चार छक्के लगाए। भारत को छियालीसवें ओवर के आखिरी गेंद पर पांचवा झटका लगा। तीन सौ पचपन के कुल स्कोर पर कप्तान kl rahul आउट हुए। उन्हें कैमरन ग्रीन ने क्लीन बोल्ड किया। राहुल ने अड़तीस गेंदों में तीन चौके और तीन छक्के लगाकर बावन रन बना लिए थे। फिलहाल Surya Kumar Yadav बाईस गेंदों में तैंतालीस रन बनाकर क्रीज पर थे। अब Surya Kumar Yadav का साथ देने आए रविंद्र जडेजा। भारत ने सैंतालीस ओवर में पांच विकेट गंवाकर तीन सौ बहत्तर रन बना लिए थे। Surya Kumar Yadav ने चौबीस गेंदों में अपने वनडे करियर का चौथा अर्धशतक पूरा कर लिया। ये उनका लगातार दूसरा अर्धशतक था। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पिछले मैच में भी पचास रन बनाए थे उन्होंने। दोस्तों भारत के लिए shubman gill ने सत्तानवे गेंदों में एक सौ चार रन, shreyas iyer ने नब्बे गेंदों में एक सौ पांच रन, कप्तान kl rahul ने अड़तीस गेंदों में बावन रन की पारी खेली। वहीं आखिर में इंदौर में Surya Kumar Yadav का तूफान भी देखने को मिला। उन्होंने सैंतीस गेंदों में छह चौके और छह छक्के की मदद से बहत्तर रन की नाबाद पारी खेली। वहीं दोस्तों रविंद्र जडेजा भी तेरह रन बनाकर नाबाद रहे। दोनों के बीच चौबीस गेंदों में चौवालीस रन की साझेदारी भी हुई। आखिरी पांच ओवर में भारत ने चौवन रन बना लिए। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कैमरन ग्रीन ने दो विकेट्स लिए। वहीं दोस्तों जोश हैजलवुड, शान एबांट और एडम को एक एक विकेट मिला। इंदौर में खेले जा रहे दूसरे वनडे में भारत ने ऑस्ट्रेलिया के सामने चार सौ रन का विशाल लक्ष्य रखा है। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने पचास ओवर में पांच विकेट गंवाकर तीन सौ निन्यानवे रन बनाए हैं। अब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया पारी शुरू हो गई है। मैथ्यू शॉर्ट और डेविड वार्नर क्रीज पर आ चुके हैं। पहले ओवर में कंगारू ने नौ रन बनाए हैं। दूसरे ओवर में दोस्तों नौ के स्कोर पर ऑस्ट्रेलिया को दो झटके भी लग गए। प्रसिद्ध कृष्णा जिनको इस मैच में खेलने का मौका मिला, क्योंकि जैसे कि आपको बताया कि जसप्रीत बुमराह इस मैच में नहीं खेल रहे, तो उनकी जगह प्रसिद्ध कृष्णा खेल रहे हैं। प्रसिद्ध कृष्णा ने ओवर की दूसरी गेंद पर मैथ्यू शॉर्ट को थर्ड मैन पर अश्विन के हाथों कैच करवा दिया। उन्होंने सिर्फ आठ गेंदों में नौ रन ही बनाए थे। और दोस्तों अगली गेंद पर उन्होंने कप्तान स्टीव स्मिथ को भी पेविलियन भेज दिया। प्रसिद्ध कृष्णा ने स्टीव स्मिथ को स्लिप में shubman gill के हाथों कैच करवाकर पेविलियन भेज दिया। तो दोस्तों स्मिथ तो खाता भी नहीं खोल पाए अपना। दो ओवर के बाद ऑस्ट्रेलिया का स्कोर दो विकेट पर दस रन है। फिलहाल डेविड वार्नर और मार्नस लाबुशेन क्रीज पर हैं।
इससे पहले प्रसिद्ध कृष्णा ने मैथ्यू शॉर्ट, जिन्होंने सिर्फ नौ रन बनाए थे, और स्टीव स्मिथ, जो अपना खाता भी नहीं खोल पाए, को लगातार दो गेंदों पे आउट कर दिया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरे वनडे में बारिश ने एक बार फिर से दखल दे दी। ये दूसरा मौका है जब मैच को बारिश के कारण रोक दिया गया, मैदान को कवर किया गया। ऑस्ट्रेलिया ने खेल रोके जाने के समय नौ ओवर में दो विकेट पर छप्पन रन बना लिए थे। तो दोस्तों, इंदौर में बारिश रुक गई है, मैदान से कवर हटा दिए गए हैं। डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर ऑस्ट्रेलिया को नया लक्ष्य भी मिल गया है। अब उनके लक्ष्य को पचास ओवर में चार सौ से बदलकर तैंतीस ओवर में तीन सौ सतारह रन का कर दिया गया है। ऐसे में अब कंगारू टीम को बाकी बचे चौबीस ओवर में दो सौ इकसठ रन बनाने होंगे। डेविड वार्नर और मार्नस लाबुशेन ने तीसरी विकेट के लिए अर्धशतकीय साझेदारी कर ली है। दोनों ने तिरसठ गेंदों पर तिहत्तर रन बना लिए हैं। भारत को बड़ी सफलता रविचंद्रन अश्विन ने दिलाई। उन्होंने तेरहवें ओवर की पांचवी गेंद पर मार्नस लाबुशेन को क्लीन बोल्ड कर दिया। वह इकतीस गेंदों पर सत्ताईस रन बनाकर पेविलियन लौट गए। ऑस्ट्रेलिया का स्कोर तीन विकेट पर नब्बे रन था। तो दोस्तों, डेविड वार्नर ने सबको चौंकाते हुए मैच में दाएं हाथ से भी बल्लेबाजी की। उन्होंने अश्विन के सामने ऐसा किया दोस्तों, हालांकि उनका यह प्रयोग सफल नहीं हुआ। अश्विन ने उन्हें जल्दी पवेलियन भेज दिया। पंद्रहवें ओवर की पहली गेंद पर जब वार्नर दाएं हाथ से बल्लेबाजी कर रहे थे, तब अश्विन ने उन्हें एल बी डब्ल्यू आउट कर दिया। वार्नर ने उनतालीस गेंदों पर तिरेपन रन बनाए। इस दौरान उन्होंने सात चौके और एक छक्का लगाया। तो दोस्तों, अश्विन ने दो ओवर के अंदर तीसरी सफलता भी हासिल कर ली। उन्होंने लाबुशेन और वार्नर के बाद जोश इंग्लिश को भी पेविलियन भेज दिया। उन्होंने इंग्लिश को नौ गेंद पर छह रन बनाकर एल बी डब्ल्यू कर दिया। तो दोस्तों, अब ऑस्ट्रेलिया की आधी टीम पेविलियन पहुंच चुकी थी। अब दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के स्कोर सोलह ओवर में पांच विकेट के साथ एक सौ सोलह रन थे। तो दोस्तों, अब ऑस्ट्रेलिया को छठा झटका भी लग गया। ऑस्ट्रेलिया को छठा झटका रविंद्र जडेजा ने दिया। उन्होंने उन्नीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर एलेक्स कैरी को क्लीन बोल्ड कर दिया। कैरी बारह गेंद पर चौदह रन बनाकर पेविलियन लौट गए। उन्होंने सिर्फ दो चौके लगाए। भारत को सातवीं सफलता कैमरन ग्रीन के रूप में मिली। ग्रीन बीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर रन आउट हो गए। ईशान किशन ने उन्हें रन आउट कर दिया। ग्रीन ने तेरह गेंद पर उन्नीस रन बनाए। रविंद्र जडेजा ने भारत को आठवीं सफलता दिला दी। उन्होंने एडम जैम्पा को इक्कीसवें ओवर की चौथी गेंद पर क्लीन बोल्ड कर दिया। जैम्पा पांच गेंद पर पांच रन बनाकर पेविलियन लौट गए। सीन एबांट ने तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए अपना अर्धशतक भी पूरा कर लिया। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया का स्कोर दो सौ से पार पहुंचा दिया। कंगारू टीम ने सत्ताईस ओवर में आठ विकेट खोकर दो सौ पांच रन बना लिए। अब दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया को इस जीत के लिए छत्तीस गेंदों में एक सौ बारह रन की जरूरत थी। एबांट बत्तीस गेंद पर इक्यावन और जोश हैजलवुड बारह गेंद पर चौदह रन बनाकर नाबाद थे।
मोहम्मद शमी ने भारत को नौवीं सफलता दिलाई। उन्होंने जोश हैजलवुड को अट्ठाईसवें ओवर की आखिरी गेंद पर क्लीन बोल्ड कर दिया। हैजलवुड ने सोलह गेंद पर तेईस रन बनाए थे। उन्होंने सीन एबांट के साथ मिलकर नौवें विकेट के लिए सतहत्तर रन की साझेदारी की थी। ऑस्ट्रेलिया के लिए दोस्तों सीन एबांट ने चौवन, डेविड वार्नर ने तिरेपन रन बनाए, मार्नस लाबुशेन ने सत्ताईस और जोश हैजलवुड ने तेईस रन बनाए। कैमरन ग्रीन ने उन्नीस रन और एलेक्स कैरी ने चौदह रन बनाए। मैथ्यू शॉर्ट ने सिर्फ नौ रन बनाए। जोश इंग्लिश छह रन बनाकर और एडम जैम्पा पांच रन बनाकर आउट हुए। कप्तान स्टीव स्मिथ तो खाता ही नहीं खोल पाए। भारत के लिए रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा ने कातिलाना अंदाज में गेंदबाजी की। दोनों ने तीन तीन विकेट लिए। प्रसिद्ध कृष्णा ने दो विकेट्स और मोहम्मद शमी को एक विकेट मिला। मैच की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। भारत ने पचास ओवर में तीन सौ निन्यानवे रन बना लिए। बारिश के कारण ऑस्ट्रेलिया को डकवर्थ लुईस नियम से तैंतीस ओवर में तीन सौ सतारह रन बनाने थे। कंगारू टीम अट्ठाईस पॉइंट दो ओवर में दो सौ तेरह रन बनाकर ऑल आउट हो गई। सीरीज से जीत के साथ ही भारत ने ऑस्ट्रेलिया से इस साल वनडे सीरीज में मिली हार का बदला भी ले लिया। दोनों टीमों के बीच मौजूदा सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला राजकोट में बुधवार यानी कि सत्ताईस सितंबर को खेला जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हो, भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया की तीन वनडे सीरीज का दूसरा मैच भी खत्म हो चुका है और भारत ने दूसरा मैच भी अपने नाम कर लिया है। मतलब कि भारत ने सीरीज को अपने नाम कर लिया है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए और क्रिकेट का आनंद लेते रहिए।